आज के हम इस वीडियो में जुआ और ताश जीतने का लाइव टोटका बतलाएंगे, जिस टोटका को सिर्फ एक बार आजमा करके जहां भी ताश जुआ खेलने चले जाते हैं वहां पे हमेशा आपका ही जीत होगा और आप जीत करके भिखारी से राजा बन जाएंगे, रोडपति से करोड़पति बन जाएंगे। बहुत सारे मेरे भक्त ऐसे हैं जो कि मेरे पास कमेंट करते थे कि गुरुजी मैं जुआ में हार गया हूँ, गुरुजी हम जुआ तो खेलते हैं लेकिन जीत नहीं पाते हैं। किसी किसी का कमेंट इतना था कि गुरुजी हमें वीडियो समझ में नहीं आता है और हम टोटका को कर नहीं पाते हैं, कहीं ना कहीं हमसे गलती हो जाता है। किन किन सामग्री को लेना है उन सामग्री को दिखलाकर बतलाइए, हमें समझाइए ताकि हम जुआ में जीते माले माल हो जाए। उन्हीं के लिए हम ये वीडियो बनाए हुए हैं, खासकर जो कि पढ़े लिखे वो लोग नहीं होते हैं, इसीलिए हम वॉइस ओवर करते हैं ना फेस को दिखला करके, तो उनको समझ में नहीं आता है। लेकिन हम जैसे जैसे बतलाएंगे वैसे वैसे कर लेते हैं। तो मेरा वादा है जुआ ताश में कभी भी आप नहीं हारिएगा, माला माल हो जाइएगा, रोडपति से करोड़पति बन जाइएगा। क्या कैसे करना है और किस दिन को इस टोटका को करना है, इसका सही तरीका क्या है, इसका असली राज क्या है, चलिए हम आप सभी को बतलाते हैं। उसके पहले मैं आपसे छोटा सा विनती करूंगा, अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे इस चैनल Tantrik Love Guru को सब्सक्राइब कीजिएगा। और हाँ, ध्यान रखिएगा, हमारे नाम और मेरे फोटो को बदनाम करके बहुत सारे लोग फ्रॉडगिरी कर रहे हैं, फ्रॉड कर रहे हैं, तो उस सभी से आपको सतर्क रहना है। बस यही एक मेरा चैनल है जिनका नाम है Tantrik Love Guru. इसके अलावा मेरा कोई भी चैनल यूट्यूब पे, ना फेसबुक पे, ना इंस्टाग्राम पे, कहीं पे भी नहीं है। बस क्या करना है, चलिए हम आप सभी को देरी नहीं करते हुए बतला देते हैं और सिखला देते हैं, जिससे आप घर बैठे बैठे कर लेंगे और जुआ जहां भी खेलेंगे, ताश जहां भी खेलेंगे, जीतेंगे, मालामाल हो जाएंगे, रंगों से राजा बन जाएंगे। देखिएगा, इस टोटका को आप कभी भी कर सकते हैं, किसी भी दिन कर सकते हैं, लेकिन हाँ इस बात को ध्यान रखिएगा, जब भी कीजिएगा, जहां भी कीजिएगा, अस्थायी जगह पे कीजिएगा, चुपके चोरी से कीजिएगा। करने के लिए हम आप सभी को सामग्री बतला दें, एक सूखा हुआ पीपल का पत्ता लेना है, हरा वाला नहीं लेना है, सूखा वाला पीपल का पत्ता लेना है। फिर आपको थोड़ी सी मात्रा में चावल की कुछ दाने लेनी है, चावल की कुछ दाने, अरवा चावल। जैसे ही कुछ दाने लीजिएगा, आप थोड़ी सी मात्रा में अक्षत लीजिएगा, जो कि अपने पूजा घर में आसानी से आपके मिल जाएंगे, वहां से अक्षत लीजिएगा। जैसे अक्षत लीजिएगा, आप लाल कुमकुम चंदन को, जिससे पूजा पाठ में उपयोग किया जाता है, इतना ही नहीं, तंत्र मंत्र जादू टोना माथे पे तिलक लगाने के लिए इस चंदन का प्रयोग किया जाता है, जो कि लाल रोली चंदन है। ये लाल ही कलर का चलेगा, लेकिन लाल ही आपको लेना है। जैसे ही लाल चंदन लीजिएगा, थोड़ी सी मात्रा में इसमें गंगा जल रख करके इसको इस प्रकार से लकड़ी के मात्रा से इसको क्या करेंगे, मिलावट कर देंगे। लकड़ी के मात्रा से इसको क्या करेंगे कि मिलावट कर देंगे। जैसे इस प्रकार से मिलावट कर दीजिएगा, ध्यान से देखिएगा, इसको लेकर के आप कहीं भी अस्थायी जगह पे कीजिएगा, चुपके चोरी से कीजिएगा, मन में विश्वास के साथ कीजिएगा, तभी आपका जुआ में ताश में बारे बार जीत होगा, मालामाल होइएगा, रोडपति से करोड़पति बन जाइएगा। देखिएगा, इतना जैसे ही सामग्री को लीजिएगा, बगल में दो या चार अगरबत्ती जला दीजिएगा। अगरबत्ती जैसे ही जला दीजिएगा, पूरब दिशा की तरफ में आप घूम जाइएगा, मन को शांत कीजिएगा, दिल को शांत कीजिएगा। फिर क्या कीजिएगा, ये जो चंदन घोले हुए हैं, इसी चंदन से आपको सबसे पहले पीपल के पत्ते पे आपको अपना नाम लिखना है। आपका नाम रमेश कुमार हो गया, सोनू कुमार हो गया, संजय कुमार हो गया, या गुड्डू कुमार या लालू कुमार, या जो भी आपकी नाम है, आप अपना नाम सबसे पहले यहाँ लिख दीजिएगा। जैसे हम लिख दिए हैं नाम, इस प्रकार से लिखे हैं हम नाम। जैसे आप अपना नाम यहाँ पे लिखिएगा, यहाँ जैसे ही आप अपना नाम लिखिएगा, नीचे में प्लस का चिन्ह दीजिएगा। इसी लाल चंदन से लिखना है, इसके अलावा किसी भी स्याही का प्रयोग गलती से भी नहीं करनी है। जैसे ही इस प्रकार से प्लस का चिन्ह दीजिएगा, फिर से इस प्रकार से कीजिएगा और यहाँ पे लिखिएगा त्रि, और फिर से इधर लिखना है त्रिम। क्या लिखना है, त्रि त्रिम। ये मंत्र है, इस मंत्र को आपको लिखना नहीं भूलना है। जैसे ही लिख दीजिएगा, ध्यान से देखिएगा, इसको क्या करेंगे, चंदन घोले हुए से इसको पूरी तरीके से घेर देंगे। क्या करेंगे, नाम को और इस मंत्र को चंदन से घेर देंगे। जैसे हमने घेर कर बतलाया वैसे ही घेरे। जैसे ही घेर दीजिएगा, ध्यान से देखिएगा, आप थोड़ी सी मात्रा में चावल जो अरवा लिए हैं उस चावल को उठाइएगा। जैसे ये चावल है इसको उठा लीजिएगा। जैसे ही कुछ दाने, दस दाने, पाँच दाने, दो तीन दाने, जितने भी उठेगा उठा लीजिएगा। अपने सर से सात बार इस मंत्र को बोल करके उछड़ंगिएगा, अपना नाम लेकर के इस मंत्र को बोलिएगा सात बार। और इसको जैसे ही सात बार उछड़ंग दीजिएगा, इसके बीच वाले भाग में क्या कीजिएगा, रख दीजिएगा। रखने के बाद जो ये अक्षत है इसको भी इसी प्रकार से उठाना है, अपने सामने इसको करना है और अपने जुए जीत की बारी, ताश जीत की बारी बोल करके इस पे सात बार फूंक लगा करके अपना नाम लेकर के इसके ऊपर आपको रख देना है। जैसे ही इतना कर दीजिएगा, इसको आप कहीं मत फेंकिएगा। जो सूखा हुआ चंदन होता है, जो कि पॉकेट में होगा, इसको गीला वाला नहीं, सूखा वाला, जैसे पॉकेट है, इसमें से क्या करेंगे, इसके ऊपर क्या करेंगे, थोड़ी थोड़ी सी मात्रा में रख देंगे। क्या करेंगे कि थोड़ी थोड़ी सी मात्रा में रख देंगे। जैसे ही थोड़ी थोड़ी सी मात्रा में चंदन को गिरा दीजिएगा, इसको अच्छे से क्या कीजिएगा, मोड़ दीजिएगा, फोल्ड कर दीजिएगा। जैसे ही मोड़ दीजिएगा, आप जहां भी सोते हैं वहां पे ताकिया होगा उस रूम में जरूर, उसी ताकिए के नीचे इसको दबा करके मात्र एक रात तक सोइएगा, रात्रि को सोते वक्त। और जैसे ही रात को सोइएगा, सुबह की बात आती है जब, उस समय एक छोटे से काला कपड़ा लीजिएगा, उस काले कपड़े में इसको बांध करके रख लीजिएगा। फिर आप एक घंटे बाद, दो घंटे बाद, तीन घंटे बाद, सुबह में, दिन में, रात में जब भी जुआ खेलने की मन करे उसके अगले दिन से आप जुआ खेलने जाइएगा, इसको लेकर ही जाइएगा। और जब भी जुआ खेलिएगा, त्रि त्रिम जो मंत्र लिखे थे इसके भीतर वाले भाग में, उस मंत्र को आपको जरूर बोल देना है सात बार। सात बार बोल करके पूरा दिशा की तरफ में इक्कीस बार फूंक मारना है। फिर चमत्कार देखिएगा, आपका सोया हुआ किस्मत भी जग जाएगा और ये टोटका आपको मालामाल कर देगा, रोडपति से करोड़पति बना देगा।